OBC आरक्षण को लेकर घिरी योगी सरकार के लिए आज Supreme Court से राहत की खबर आई है। Supreme Court ने HighCourt के आदेश पर रोक लगा दी है और योगी सरकार को चुनाव कराने के लिए तीन महीने का वक्त भी दे दिया है। तो कोर्ट का क्या था आदेश जिसे योगी सरकार ने दी थी चुनौती, देखिए ये रिपोर्ट।
2022 समाप्त होते होते यूपी की योगी सरकार मुसीबत में फंस गई। 26 दिसंबर को Allahabad High Court की लखनऊ बेंच ने Nikay Chunav में OBC आरक्षण को खारिज कर दिया। इसके साथ ही सरकार को आदेश दिया कि वो तुरंत Nikay Chunav कराने का ऐलान करे। HighCourt के आदेश के बाद विपक्ष ने योगी सरकार को घेर लिया। विपक्ष ने बीजेपी की नीयत पर सवाल उठाते हुए कहा कि बीजेपी हमेशा OBC वर्ग के खिलाफ रही है। आज OBC का अधिकार छीना गया है, कल अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति का हक छीना जाएगा। चारों तरफ से घिरी योगी सरकार विपक्ष के दबाव में दिखाई दी और उसने HighCourt के आदेश को Supreme Court में चुनौती दी, जहां आज Supreme Court ने सरकार को राहत देते हुए HighCourt के उस आदेश पर रोक लगा दी जिसमें उसने बिना OBC आरक्षण के तुरंत चुनाव का ऐलान करने के आदेश दिए थे। Supreme Court ने अपने आदेश में कहा है कि Supreme Court ने अपने आदेश में कहा है कि यूपी सरकार तीन महीने के लिए Nikay Chunav टाल सकती है, लेकिन इस दौरान कोई भी बड़ा नीतिगत फैसला नहीं लिया जा सकेगा। यूपी सरकार की ओर से सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कहा कि सरकार ने OBC आयोग का गठन कर दिया है। स्थानीय Nikay Chunav आयोग की रिपोर्ट आने के बाद ही कराया जाना चाहिए। कोर्ट ने इसी दलील को स्वीकार करते हुए तीन महीने के लिए चुनाव टालने का अधिकार राज्य सरकार को दिया है। दरअसल Nikay Chunav में 27 प्रतिशत आरक्षण OBC वर्ग को दिया गया है, जिसके खिलाफ रायबरेली के सामाजिक कार्यकर्ता वैभव पांडे ने जनहित याचिका दायर की थी। उन्होंने कहा था कि यूपी सरकार सर्वे या आयोग की रिपोर्ट के बगैर ही नगर Nikay Chunav में OBC आरक्षण दे रही है, जबकि योगी सरकार की दलील थी कि Nikay Chunav मामले में 2017 में हुए अन्य पिछड़ा वर्ग के सर्वे को आरक्षण का आधार माना जाए, इसी सर्वे को ट्रिपल टेस्ट माना जाए। लेकिन HighCourt ने सरकार की दलीलों को रद्द करते हुए कहा कि OBC आरक्षण के बिना ही Nikay Chunav जल्द से जल्द कराया जाए। db live ki report.